नमस्कार अमकर नियूस मापका सौगते महुदीप शिखा बुलेटिन के शुवात खबरों से भीशन गर्मी से जूज रहे उत्तर मध्य देश में मांसून और उसके पहले प्री मांसून का इंतिजार हो रहा है इसी बीच शनिवार को मांसून पश्चिमी तट पर गोवा मुंबई को पार करते हुए पहुँचा हलाकि अब दक्षणी गुजरात तेलंगाना महराश के कुछ हिस्सों तक पहुँचने के लिए अनुकूल सितियां बन चुकी है इसके साथ ये दक्षणी राजिस्थान गुजरात पश्चिमी मध्यप्रदेश और महराश के कुछ हिस्सों में बीते प्री मांसून बारिश हो रही है वही मध्यप्रदेश में मांसून अरब सागर ब्रांच के जरिये इंदोर संभाग से एंट्रे ले सकता है मौसम वैज्यानिकों के अनुसार मांसून की बंगाल के खाड़ी वाली ब्रांच सक्रिये नहीं होई जबकि अरब सागर वाली ब्रांच सक्रिये है वही करीब 15 या 16 जून के आसपास मांसून मध्यप्रदेश में पहुंच सकता है 36 गड़ के जांचके चांपा जिले में बोर्वेल के लिए खोते गए गड़े में फसा राहूल अब सिर्फ 8 फीट दूर रह गया है राहूल तक पहुंचने के लिए टनल बनाने का काम जारी है वही बीच बीच में चटान बाधा बन रही है ऐसे देखते हुए ब्लासपुर से मशीने भी मंगवाई गई है हलकि राहूल के सुरक्षा और मिट्टी धसकने के डर को देखते हुए काम की स्पीड कम है वही कलेक्टर का कैना है कि अभी भी राहूल को बाहा निकालने में 6 घंटे लग सकते हैं 36 गड़ भाशपा के प्रदेश अध्यक्ष विश्णू तीव साय अल्प प्रवास पर ब्लास पर पहुंचे जहां उन्होंने भाशपा कारीकरताओं से मुलाकात की इस दोरान उन्होंने मीडिया से बाचीत कर कॉंग्रिस पर हमला बोला उन्होंने कहा कि दिल्ली में एटी की मुख्य मंद्री पर कारवाई नाय उचित है दरसल नैशन हैराल मामले में एटी ने कॉंग्रिस के दिगश नेता राहुल गांधी और अध्यक्ष सुन्या गांधी को समन जारी किया है इस दोरान कॉंग्रिस लगतार विरोध प्रदर्शन करती नजर आ रही है दिल्ली में बड़ी संख्या में कॉंग्रेसियों की ग्रिफतारी भी की जा रही है इस दोरान 36 गड़ के मुख्य मत्री भूपिश बखेल भी दिल्ली पहुंचे है जहां दिल्ली पुलिस ने प्रदर्शन के दोरान उन्हें ग्रिफतार कर लिया इस कारवाई को भाजपा प्रदेश अध्धक्ष ने सही करार दिया है जिसके अलावा भाजपा प्रदेश अध्धक्ष ने कींडर पर जिम्मेदारी डालते हुए कई बाते कहीं ED एक सोतंत्र एजेंसी है और अपना काम उख कर रहा है और आपको मालूम होगा कि गोद्रा कांड जब हुआ था उस समय आदने नरेंद मोंदी जी जो आज देश के पधान मंतरी है गुजरात के मुख मंतरी थे तो SIT उनको भी 9 घंटे रोक के रखा था तो सोतंत्र एजेंसी है इनको सोतंत्र एजेंसी है काम करेगा अगर लोग सही अपने जगह पर तो डर काहेगा 36 गड की मुख्यमंतरी भूपेश बखेल दिल्ली दौरे पर है जहां उन्हें दिल्ली पुलिस ने डिटेन किया था इस दोरान उन्होंने मीडिया से बातचीत में कहा कि सेंट्रल एजेंसी का दुरुपयोग किया जा रहा है अपने लोगों को बचाने का काम किया जा रहा है विपख्ष को दबाने की कोशिश कर रहे हैं वहीं सोन्या गांधी जब एडी के सामने पेश होंगी तब इससे भी बड़ा प्रदर्शन किया जाएगा उन्होंने कहा कि दिल्ली पुलिस कितनी भी रोकने की कोशिश कर ले जीत सत्ते की होगी चात्रों का कहना है कि युनिवरसिटी पहले रावतपुरा उन्लाइन परिक्षा लेने वाली थी लेकिन अचानक ऑफलाइन परिक्षा का नोटिफिकेशन जारी कर दिया प्राइपर में कॉंग्रेस का धरना प्रदर्शन जा रही है प्रदर्शन कॉंग्रेस प्रदेश अधक्ष मोहन मरकाम के निजतव में किया जा रहा है बतारे की एडि कार्याले के सामने कॉंग्रेस नेता मौन धन्य पर बैठे रहे वहीं दूसी तरफ जारी पार्क टिक्रापारा के पास काली पट्टी बांध कर मौन धन्य जारी है बतारे की इनरी सरकार पर एडि जैसी संस्थाओं का प्राफुल गांधी को नोटिस के विरोध में कॉंग्रेसियों ने एटी कार्याले का घहराओ किया। प्राफुल गांधी को नोटिस दे कर पूश्टाच के लिए बुलाया गया है। वहीं एडिशनल स्पी अविनाश ठाको ने कहा यहां पर कॉंग्रेस पार्टी के लोगों ने धन्ना प्रदाशन कर ऑफिस का घहराओ किया। वहीं संबन में एटीम को ग्यापन सौपा है। प्रदेश कांग्रेस कमेटी के मानी अध्यक्ष मोहन मरकाम के निर्देश पर आज यहां एडी आफिस का घहराओ हमारे पूरे कांग्रेस जनों ने किया है। केंद सरकार जिस तरह से हमारी कांग्रेस की लोगपरीता को देखते हुए बौकला गई है। और हमारे सिर्शस्त जेताओं को आज परिशान करने में लगी हुई है और उसके लिए एडी के दुरूप्योग कर रहे हैं। आज इसी तरह से भारती जन्ता पार्टी की जो आठ साल के कुशासन नरेद मोदी जी के कुशासन की विफलता है। उसको भी शिपाने के लिए इस तरह के नए-ए-ए-फथ करने अपना रहे है। आज पुरी तरह से आज निर्दोष है राहूल गांधी जी, सोनिया गांधी जी और उसके बावजूद भी आज उनको परिशान करने के लिए ए-डी के ब्यान देने मुलाए लेकिन इससे डरते नहीं है। हमारे राहूल गांधी जी जा करके ब्यान दे रहे हैं। कांग्रेस के कारकरतों दोरा जीला कांग्रेस कमिटी के जो प्रमुक गिर्जदुभी और उनके प्रदेश अदेश मोहन मरकाम के नितिकत में अभी ए-डी कारे लेके पास आकर उनके ख्यालाब जो कारवई उसको लेकर उनके ग्यापन दिया है। PCC अध्यक्ष मोहन मरकाम, कॉंग्रेस नेता, सुन्या गांधी और राहूल गांधी को ईटी द्वारा नोटिस दिये जाने को लेकर कॉंग्रेसी नाराज है। केंदर में बैठी भारती जनता पार्टी की मोधी जी की सरकार को विपाच के नेता हमारे नेता राहूल गांधी जी अगर देश की जनता के सामने रखते हैं तो केंदर सरकार को तकलीब होती है, पेट में दर्द होता है। इसलिए एडी के माध्यम से हमारे नेता को नोटीस दिया है, हमारे नेता राहूल गांधी जी योद्धा बनकर एडी कारे ले जा रहे हैं। लोग तंद्रे की, प्रजा तंद्रे की हत्या करना चाहती है, मगर हम मोधी सरकार से डरेंगे नहीं, लडेंगे और उसके हर नोटीस का, हर का जबाब देने के लिए हम तयार हैं। देखिए अपनी नाकामियों को दबाने के लिए छुपाने के लिए विपक्च को दबाना चाहते हैं मगर विपक्च कभी डरेगा नहीं जुकेगा नहीं और उसके हर का मुकाबला करने के लिए तयार है मुख्यमंत्री भूपिश बग्खिल के विफाक के अथिकारियों के तबातले हुए मंत्राले स्यारेश के बाद तबातले की लिस्ट में सयुक्त संचालक, उपसंचालक, सहायक संचालक और सहायक जनसंपर्ग अधिकारी शामिल है जिसमें 15 से अधिक जनसंपर्ग अधिकारी के तबातले हुए जिसमें पंकज गुपता, जिला जनसंपर्ग अधिकारी को संचाल नाले राइपुर किया गया वहीं संत कुमार चन्राकर, सुजीत कुमार सिंग अब राइपुर में अपनी सिवाएं देंगे और जरीन खान सहायक संचालत को जांजगे चामपा भीजा गया सांथी विशाल कुमार जैसफाल को गौरेला पैंडरा मरवाही की जिम्मेदारी दी गई उतरपरदेश के सहारनपुर में खनन माफिया आदेशों की धज्या उड़ा रहे हैं रात होया दिन यहां खनन के ट्रक सडकों पर दोड़ते नजर आते हैं वहीं ये ओवा लोट ट्रक ठाने के सामने से ही निकलते हैं लेकिन इन पर अभी तक कोई भी कारवाई नहीं की गई शेडी के साई बाबा धाम जहां लाखों के सख्या में भक्तों की भीड उमरती है यहां के चड़ावे की बात करें तो चंद महीनों में करोडों का चड़ावा बाबा साई को चड़ आता है वहीं साई बाबा धाम में कोवीड के बार भी चड़ावे में कोई कमी नहीं आई साइन संस्था की CEO भागिश्री बानायत ने पताया कि महराश्य सरकार की अनुमती से साइन मंदिर 7 अक्टुबर 2021 को भक्तों के लिए खोला गया था लेकिन कुछ दिन तक भक्तों की संख्या कम रही मंदिर खुलने के बाद 31 मार्च 2022 तक 41 लाख से अधिक्ष्र धालों ने यहां साइबाबा के समाधी का दर्शन किया तो वहें 7 महिनों में 188 करोड 55 लाख 31,911 रुपे का दान जमा हुआ कोविड की स्थिती पहले काफी हमारा साइबाबा संस्तान की तरफ आने वाले दान का ओख काफी कम हो गया था लेकिन मंदिर खुलने के बाद आने वाले दान में काफी बढ़ोतरी दिखाई गई है और आज तक अक्टूबर 2021 के बाद आज तक साइबाबा के डोनेशन बॉक्स में 188 करोड 55 लाख से भी जाना डान डाला गया है अर्थात शिरडी की सबसे बड़ी क्राउड का रीजन ही भगतों की साइबाबा के उपर जो श्रद्दा है जिस श्रद्दा की वज़े से लोग साइबाबा के डर्शन के लिए यहाथे खीचे चले जाते हैं वही इसका सबसे महत्वपुर्न रीजन हम मान सकते हैं किन्री मंत्री प्रहलाद जोशी ने सुमवार को हेल्ट एंड वेलनेस सेंटर का निरिक्षण किया निरिक्षण की बाद वे टी-एच डी-सी गेस्ट हाउस बीपुर्म पहुचे जहां किन्री मंत्री ने टेहरी डैम टॉप एंड कैलरी का भ्रहमन भी किया जहां महाप्रबंदक टी-एच डी-सी ने डैम की जानकारी दीस दौरान उन्होंने प्रहली जल शक्ती संग्राले का निरिक्षण कर जन्नी ओफ टेहरी डैम डॉक्यूमेंटरी फिल्म का प्रसारण वा पौवर हाउस का निरिक्षण किया मद्यप्रदेश की राधानी भोपाल में महीला की चहरे को ब्लेट से चीर देने वाले तीन आरोपियों को पुलिस ने ग्रिफतार कर लिया वही मुख्यमंटरी शिवराज सिंग चोहान पीडित महीला से मिलने उनके निवास पहुंचे उन्होंने उसे भरोसा दिया कि आरोपियों के खिलाब सक्त कारवाई की जाएगी वही मुख्यमंटरी ने पीडिता के परिवार को एक लाख रुपे की आर्थिक मदद देने की गोशना की शिवराज ने कहा कि पीडिता के लाज का खर्च राजसरकार उठाएगी जिस हमस से बदमाशों का मुकाबला किया वो दूसरी महिलाओं के लिए प्रे रख है दरसल फुपाल के टीटी नगर थाना शेटर में 9 जून की शाम रोशनपुरा चौराहे के पास महिला के साथ मारपिट और पेपर कटर से चहरे पर वार करने की घटना हुई थी वहीं आरोपियों के घर का वैद निर्मान भी गराया था 11 और 12 जून की दर्मियानी रात में पुलिस ने 38 साल के मुख्य आरोपी बादशा बैग के साथ उसके दो नाबालिक साथियों आजे और निखिल को पकड़ लिया बहन सीमा सोलंकी से मिलने आया था ये वो बहदुर बहन है जिसने गुंडों ने जब छेड़ चाड़ की कोसिस की तो उनको थपड़ मारा था पहले वो भाग गयते भीड देखके और बाद में जब अपने पती की साथ सीमा जारी थी तो बलेड उसको मारी इस घटना से मेरा मन दुखी भी है लेकिन उद्वेलित जादा है जिन अपराधियों ने ये पात किया है उनको हम छोड़ेंगे नहीं किसी भी कीमत पर उनको कठोर तम सजा दी जाएगी कठोर कारवाई की जाएगी आज समेरी मैंने बैठक बुला के साथ कह दिया है कि इस तरह की घटना बरदास्त नहीं की जाएगी ग्रफतार तो होगा है कठोरतम कारवाई होगी छटरबूर जन्पर पंचाइट के ग्राम मुराहा में अनुसूचित जाती महिला के लिए अरक्षित स्ट्रीट दी गई है वैसे तो स्ट्रीट पर आधा दर्जन से जादा उमीदवार चुनाओ मैदान में है लेकिन शिक्षित और युवा प्रत्याशी के रूप में जान की मनूच अहिरवार का नाम आता है प्रत्याशी जान के अहिरवार मौराहा ग्राम पंचायट में सबसे लोप्रिय उमीदवार के रूप में सामने आई है जो जनता चाहेगी वो हम सब करा देंगे पानी की सुबदा नहीं है तो हम पानी की सुबदा भी करा देंगे मंगल भवन आपके हाँ नहीं है साधी के लिए नहीं है यहाँ तो वो भी हम कर देंगे जी हमारी जान की भाई एरोर वो पड़े लिखी सदस भी है और वो मतलब अच्छा उनको सोच रहे हैं कि उनको जिताने के लिए आगे बढ़ रहे हम दो इसलिए हमने उनको आगे खड़ा किया है इन दिनों नगर निगम चुनाओं में राजनीतिक पार्टियों के अलावा टेंट व्यपारी भी कुछ वाड़ों में अपने प्रत्याशी को खड़ा करने की बात कह रहे हैं टेंट व्यपारी संग ने सुमवार को पतकार वारता आयुजित कर जान करी थी कि आगामी निकाय चुनाओं में हम मैदान में उतरने जा रहे हैं वैसे भाजपा पार्टी के तरफ से टिकट की मांग की है भाजपा अपना प्रताशी घोशित करे अने था निर्दली भी चुटाओं मैदान में डटने की तयारी है और उनके समर्तन में आज ये पूरा हमारा संस्ता इखटी हुई है जिनका कहना है यदि भाजपा इंट तीन प्रत्यासियों को टिकट देती है वाट करमांग 18, वाट करमांग 34 और वाट करमांग 38 से और प्रवल दावेदार है हमने अपने संस्ता के दुवारा सर्वे भी कराया है 36 गड के जांजगिर जिले के पिहरीद गाउ में बोर्वेल में गरे 10 साल के राहुल को निकालने की हर कोशिश की जा रही है सोमवार को सुभा 10 बचे तक बच्चे को बोर्वेल में गरे 65 घंटे हो चुके हैं रात की वक्त राहुल सो गया था मूवमेंट नहीं होने के कारण रैस्क्यो आपरेशन बंद करना पड़ा इस बीच सुभा करीब 5 बजे जब मूवमेंट हुआ तो उसे खाने के लिए फ्रूटी और कीले भी दिये गए कलेक्टर जिटेंड शुकला ने बताया कि राहुल अभी 10 पीट की दूरी में फशा हुआ है चट्टान की बज़ा से टनल बनाने में दिक्कत आ रही है कोई भी मशीन लगाने से पहले बच्चे के बारे में सोच कर ही कदम उठाया जा रहा है बताया जा रहा है कि बच्चा मूख बदिर है मानसिक रूप से काफी कमजोर है जिसके कारण वे स्कूल भी नहीं जाता था घर पर ही रहता था मद्यप्रदेश निकाय चुनाओं की सरगर्वियों के बीच प्रमुक राशनीतिक दलों के अलावा आम आद्मी पार्टी ने भी अपनी मौजूद की जताने के लिए जतन कर रही है वहीं आम आद्मी पार्टी ने पत्रकार वारता में बताया कि कटनी नगर निकम चुनाओं में महापौर प्रताशी और 45 वाड़ों में अपने प्रताशी उताने जा रही है उन्होंने कहा कि इमानदार स्वच्छ छवी का चहरा हमारा प्रताशी होगा आम आदी पार्टी के सभी प्रत्यासी जंता के अनुरूफ हैं इतने बर्सों में देखा है अब आम आदी पार्टी कि तरफ लोग नजर गड़ाय हुए हैं सब की एक आशा है कि अम आदी पार्टी अरवेंद केअजीबाल की पार्टी हमारे सहर में भी आए लोग बोट दोने के उस्सुप है, निरंतर लोगों की फोन आ रहेते कि कब आप आपनी पार्टियों की प्रत्यासी की घोशना करेंगे, इसलिए आज पहली सुझ जारी करनी पड़ी, कल साम को महापोर्ट प्रत्यासी की घोशना आमादी पार्टी करेगी, और तीन चरणों म के सभी मद्दाताओं को घर-घर जाकर मद्दाता परशी का वित्रन कराना सुनिश्चित करें, उन्होंने कहा कि ये कारेवाही मद्दान दिनांग के पहले कर ली जाए, नगरी निकायों में प्रथम चरण का मद्दान 6 जुलाई और दूरसे चरण का मद्दान 13 जुलाई क कीनरी मंत्री प्रहलाद जूशी दो दिन की दौरे पर टेहरी गड़वाल मौचे, इस दौरान एक कारिकरम को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि पीम मोधी ग्रामिंट शेत्रों में रहने वाले लोगों के अच्छे सास्त के लिए प्रयास रत हैं, अभी हमारे पास च किस्तकों की कमी है, क्योंकि पिछले सरकारों ने पचास से साथ साल में कम डॉक्टर देश को दिये हैं, लेकिन अब सरकार उस कमी को पूरा करने का काम शुरू कर शुकी है अग्रह के कारण हम सब लोग गुम रहे हैं, प्रधान मंतिजी का एकी कंसर्न है, वह है कि जो ग्रामी निला के दूर दराज के कारणे में नलाखा है, उदर भी हमारा स्वास्त के सुविदाए जाना चाहिए, इसलिए हेल्थ और वेलेस नेंटर, जो इतना जो छोटी सी ग राइपुर के देविंडर नगर में तीन दुकानों से लाखो रुप्यों पर हाथ साफ करने वाले शातिर चोर को ग्रिफतार कर लिया है, पुलिस ने चोर के पास से साड़े आठ हजार नगदी समिट बाइक बरामत की है, जानकरी के मताबक शातिर चोर देश के कई राज् और उमरिया से है जहां जल संगट के चलते लोग परिशान हैं, कुछ तालाब और बावडियों का पानी सूप चुका है, तो कुछ में पानी गंदा है, आलम ये है कि लोग अपने रोजमर्रा के कामों के लिए दो पानी की एक एक बून को मौताज हैं, सरकारी अफसर और न जाए यब हम बतावता हैं, हम एक लोग जो पानी यूज करते हैं, कुछ और नल सब सूप चुकी है, और वाड नंबर 6 में बहुत समस्या हो रही है, और कोई लाइन यहां भी चाही नहीं गई है, उसमें हम लोग पानी के लिए बहुत आसूंजा हो रही है, उमर्या के सभी बाड़ों में बरतवान में पेजल संकट भीशन है, और खास्त तोर से फलेशर, विकटगंज और सिंगल टोला से ले करके आपके पूरे रंपूरी, मोहनपूरी और जौला मुखी में पेजल का भीशन संकट है हलद्वानी के नगर निकम सभागार में मजदूरों के हक की बात पर मन्थन के लिए सम्मिलन किया गया, जिसमें संगटन के प्रदेश अध्षके के बूरा ने कहा कि साल दर साल मजदूरों के अधिकारों में कटौती की जा रही है, लेकिन सरकार है कि नफरत की राजनिती क करने में असल मुद्दों से देश के नागरेकों को गुम्रा कर रही है, जाते हैं कि आज जिस तरीके से तेज महंगाई है और मजदूरी काफी कम है, और उसके सासाथ इस देश के मजदूरों को जो उनके अधिकारों में कटौती की जा रही है, उन सब के बजाए हमारी सरक दिष्ञार इसको नफरत में दुगा देना चाहते हैं, तो हमें कहना चाहते हैं कि यह बंद होना चाहिए, और भारत के ज़स्रा शम्विधान के हिसाब से जो हमारी रोजगार रक्षा की गारंटी हमारा सम्विधान हमको देता है और हमारे पेशागत जो उपायों की गारंटी हमको समिधान देता है सरकार उन अधिकारों को बहाल करे कानूनों को बहाल करे लेवर कोड बहाल करे और तमाम जगहों से अस्थाई काम की प्रवित्ती में जो काम धकेल दिये गए वो खत्म किये जाएं 36 गड़ पुलिस ने नशा मुक्ती के लिए नवा बिहान नशा मुक्ती अभ्यान चलाया जिसके चलते अंबिकापुर्ग की पुलिस ने कारवाई करते हुए पैसर नग नशीले इंजेक्शन के साथ युवक को ग्रिफतार किया दरसल पुलिस को सुचना मिली थी की दर्री पारा के पास एक संदिक नशीले इंजेक्शन बेचने की फ्राक में है सुचना के आधार पर पुलिस मौके पर पहुँची और नशीले इंजेक्शन के साथ युवक को ग्रिफतार किया सुचना मिला कि एक ब्रेक्ती दर्री पारा आधी तोटर सामने भारी मातरा में नसीली इंजेक्शन लेके बितली करने हेतु खड़ा है उस सुचना को ततकाल में अपने वरिश दिकारियों को आउगत करा के निर्देश प्राप्त करके तुरंत अपने स्टाप लेके बिधिवत जो एंडी पेस के ततक करवाई होता है उत्ते प्राप्धानों का पालन करते हुए तुरंत जाके गहराबंदी करके हम लोग आज अभी करीब बारा बजे सुबे प्राप्त को आथा कारवाई करते बारा एक बज गया है गिरफतार किये है उससे भारी मातरा में मिला है 65 नग इंजक्शन जो किये अंतराजी है अभी बहुत कारवाई किये है तो रुगा है फिर भी बाहर से कुछ ना कोई आखे करता है एक बार में पास ना होने वाले छात्रों के लिए रुख जाना नहीं कारिक्रम के अंतरगत कराई जा रही परीक्शा में फर्जी वाड़ा करने के प्रयास का मामला सामने आया है मुरेना के जीडी हायर सेकेंडरी स्कूल में चल रही परीक्शा के दौरान पांच लोग दूसरे के जगा परीक्शा देने पहुंच गए इस दौरान जब उनके प्रवेश पत्र चेक किये तो वे पकड़ में आये जिसकी सूशना तुरान पुलिस को डी गई वहीं पुलिस ने मामला दर्च कर जाच पड़ताल श्रू कर दी है कॉंग्रिस में अंतर प्लेक थमने का नाम नहीं ले रहा है नाया मामला उतराखंड के हल्दवानी का है जहां नव संकल कारिशाला कारिकरम के दौरान कॉंग्रिस से निश्कासित कारिकरता ओवेश राज़ अपने समर्दकों के साथ वहां पहुंच गए जहां उनका कॉंग्रिस विधायक सुमित हिर्देश में विवाद हो गया इस दौरान कारिकरता अपस में भिढ़ गए और कारिकरम में जम कर कुर्सी चली जिसके बाद कॉंग्रिस बद अधिकारियों ने मामले को शान करवाया अब ली हो तो आप सारवजिन कर रहे हैं लोग का अगस निशकासित कर दिया अब निशकासित कर भी दिया चलो मनमर्दी चल भी रही है यागर आपके माना गुंड़गर्दी चल ले आपकी पारड़ी में तो हम किसी यहां लोकल नेता के साथ में आये थे हम अपने नेता शी के साथ आयए थे हैं यह ही कहना चाहता हूं और कोई बात नहीं है अगर सुमेसे के ख़िलाफ काम करें सुमेस को से निकाल दिया जाये तो कॉमख्ति की सा पिछले एक महिने से ग्राम पंचाय जैपुर खीमा का धनपुर गाउन लोग वोल्टेज की समस्या से जूज रहा है फसलों को पानी ना मिलने से खेट पूरी तरह सूप कर बंजर होते जा रहे हैं जिसके चलते संकट गहराता जा रहा है ग्रामिनों ने समस्या को लेकर नलकू विभाग के अधिशासी अभियनता को ग्यापन सौपा और मांगे पूरी ना होने पर आंदोलन की चिताब नी दी मेरी ग्राम पंचयत के ग्राम धनपूर में जो आठ नंबर ट्यूबल है और जपूर खीमा में ट्यूबल है तो सिचाई के केली का यूज़ करा जाता है पेजल में भी इसका यूज़ है लेकिन कई समय से लो बंटेज के कारण पानी का सप्लाई बिल्कुन नहीं हो पा रह है सबस्वाट्ज मेरी नहीं है यहां लो जाते हैं तो यहां पर ऑफ्र सकंख़ी गम है हम इस से ऊपर बोल्डेज कम Glory कोई मतला हमारे और हमारे पधान जी जो हैं अतक पे यासुमा लगे हुए हैं ये उनी की देने जो फसल बची बूची ही है तोड़ी सी भी अगर इसमें इस्टरबजार लग जाए एक तो बहुत अति उत्तम है आपसी अंदर कले जेल रही कॉंग्रेस अपने आपको मजबूत करने जुटी है जिसके चलते हलद्वानी के स्वराज आश्रम में नफसंकल्प क्रियान बयान कारेशालक आयोजन किया गया जिसमें कॉंग्रेस के वरिष्ट पद अधिकारी विधायक और कारीकरता शामिल हु और उसके क्रियान्वन के लिए प्रदेश स्थर पर अब जिला स्था यह कॉंग्रेस का कारकम चलना है चिंतन की आवशक्ता है तो परिणाम आये वह हमारे पक्ष में नहीं आये और जो आज की आर्थिक सामाजिक नियाइक परिस्तितियां है और सामाजिक ताने माने कुछ अब कैसे योगदान दे सकती है भारत को तोड़ा जा रहा है इसको जोड़ने हो इस पर घहन विचार होना है और उसमें कुछ संकल्प लिए जिसको लेकर प्रदेश इस तरपक पिर जिला इस तरपक पिर ब्लोग इस तरपक इसका किन्यामन होना है और इसका मकसद एक ही है कि पार्टी को कैसे खड़ा किया जा है तो कि आज जो बिरोधी पार्टी है तो भर्म के नाम के नाम के राजने पिता है नगरे निकाय चुनाओं को लेकर कॉंग्रिस ने कमर कसली है बताने जिसके चलते इन दौर के देपालपुर में स्थानिय विधायक विशाल पर्टील ने पार्टी के कारिकरताओं और संभावित प्रताशियों के सांद बैठकी जिसमें बाद में उन्होंने कहा कि लंबे अर्से के बाद प्रदेश में चुनाओं हो रहा है जिसके चलते सभी लोग खुश हैं वहीं दूर सी और अपने आपको विश्व की सबसे कि कहीं न कहीं वापस एक लंबे अर्से के बाद चुना हो रहा है जो उनका मौलिक अधिकार था कहीं न कहीं राजिनितिक बली चड़ रही थी आम जन्ता सवीधान में लिखा है कि पांच वर्षों में चुना होना चीए लेकिन सरकार की मनमानी के चलते हैं उनके आचरण के चलते हैं उन्होंने जो वादा खिलाफी करी वो आम जन्ता को फेस नहीं कर पा रहे थे इस खारण से लंबा समय हो गया चुनाओं देश में पड़ रही भीशड गर्मी से चंता बेहाल है इस बीच आगरा में ताज महल देखने आ रहे हैं सैलानियों को ताज महल परीसर में पानी के लिए भटकना पड़ रहा है अब यवस्ता का आलम ये है कि परीसर में बने नलसूख कर शोपीस बन चुके हैं जिसके च पुलेटिन में इतना ही आप तमाम खबरों के लिए देखते रहे हैं आमके न्यूस नमस्कार